कम समय में शेयर बाजार से ज़्यादा पैसे कमाने हैं तो आपके पास बस दो ही रास्ते हैं। एक, या तो आप ऑप्शन ट्रेडिंग कीजिए, लेकिन तभी जब आपके पास पर्याप्त ज्ञान हो ट्रेडिंग का, अन्यथा आप ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि मार्केट में पहले पाँव को टिकाना जरूरी होता है। खैर, दूसरा जो रास्ता है वो है स्विंग ट्रेडिंग का कॉन्सेप्ट। स्विंग ट्रेडिंग का मतलब ये होता है कि आप किसी भी शेयर को खरीदें, कुछ समय के लिए होल्ड किए और फिर बेच के प्रॉफिट लेके निकल गए। तो आपके स्विंग ट्रेडिंग को बेहतर बनाने के लिए और अच्छे शेयर्स को बताने के लिए आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए Jackson Investments Ltd के शेयर को, जो पिछले एक महीने में 90% से ज़्यादा का मुनाफा कराया है अपने शेयर होल्डर्स का। कैसी है ये कंपनी और कैसे हैं इसके फंडामेंटल्स, जानेंगे इस वीडियो में। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, ये तो अप ट्रेंड में चल रहा है, पहले स्विंग ट्रेडिंग के लिए बात कर लेते हैं। तो आप इसमें किसी भी प्राइस पॉइंट पे एंट्री ले रहे हैं ना तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये अप ट्रेंड में जा रहा है। लेकिन जब आप खरीदारी कर रहे हैं उसी समय अपने स्टॉप लॉस को लगा दीजिए कि इस प्राइस पॉइंट से नीचे आएगा तो मैं इसको बेच दूंगा, रखूंगा बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि जो स्मॉल कैप कंपनीज रहती है जिसके अंदर प्रमोटर्स के स्टेक्स नहीं रहते हैं और उसमें सिर्फ अप ट्रेंड्स लग रहे होते हैं ना, तो सीधा सीधा मतलब यही होता है कि शेयर के अंदर ऑपरेटर ने हाथ डाला है और वो जब प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो उसके बाद शेयर के प्राइस को नीचे आने से कोई नहीं रोक सकता। तो आपको वहां पे एवरेज करने की कोई जरूरी नहीं है। खैर, अब बात करते हैं इस कंपनी के अंदर निवेश को लेकर कि जो लंबी अवधि के लिए निवेश करना चाहते हैं उनके लिए ये शेयर कैसा हो सकता है। तो पहली चीज़ कि शेयर के भाव को देख के आप ये डिसाइड कभी मत कीजिएगा कि ये शेयर बढ़िया है कि खराब है, क्योंकि पेनी स्टॉक का मतलब ये होता है कि कंपनी के पर यूनिट जो शेयर है उसके भाव भी कम हो और फंडामेंटल भी खराब हो, तब हम उसको कंसिडर करते हैं कि वो पेनी स्टॉक है। अगर आप एग्जाम्पल में ले सकते हैं कि अगर मेरे पास रिलायंस का शेयर है, अगर उसको मैं तोड़ दूं, एक हज़ार शेयर्स में स्प्लिट करा दूं, तो उसका भी भाव बहुत छोटा छोटा आ जाएगा। तो इसका क्या मतलब है कि वो पेनी स्टॉक हो गया? नहीं, बिल्कुल नहीं हुआ। तो खैर, Jackson Investments Ltd पे हम बात करते हैं। सबसे पहले इसकी अगर आप पीई रेशियो को देखें तो दो सौ अट्ठाईस दशमलव नब्बे की इसकी पीई रेशियो है। इस सेक्टर की जो है वो है सोलह दशमलव नब्बे की पीई। पीई रेशियो वाइज वो एक्सट्रीमली ओवर वैल्यूड है। तो आप वैल्यू इन्वेस्टिंग के लिए अगर आप इसमें निवेश करने जा रहे हैं तो आप बिल्कुल मत कीजिएगा। दूसरी तरफ इस कंपनी के फंडामेंटल्स को ब्रेक डाउन करते हैं रियल नंबर्स में तो ज़्यादा बेहतर तरीके से हम समझ पाएंगे। सबसे पहले हम इनकम स्टेटमेंट को ब्रेक डाउन करते हैं तो हम पाएंगे कंपनी की जो रेवेन्यू में है ना 2022 के बाद से 2023 में भारी गिरावट हुई है। तो कभी भी उस कंपनी पे दाव लगाइए जो कि मुनाफे में चल रही हो, कभी भी उस कंपनी के अंदर पैसे मत लगाइए जो कि नुकसान में चल रहा हो। और कभी ये मत सोचिएगा ना कि आप में वो पोटेंशियल है कि आप हिडन स्टॉक्स को ढूंढ सकते हैं। अलादीन का चिराग आपके पास है, आप किसी भी उठें और सुबह उठ के कोई भी पेनी स्टॉक उठा लीजिए, भैया ये तो भाई मल्टी बैगर रिटर्न देगा, और आप उस पर बुलिश हो गए। तो बुलिश होने का फायदा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप वैसे स्टॉक्स के साथ बुलिश हो जाए जिनके फंडामेंटल डूबे मरे पड़े हों। खैर, इसकी जो इनकम है वो पिछले साल से थोड़ा सा बढ़ा है इस साल। इसके अलावा अगर बैलेंस शीट पे जाके हम एसेट्स मैनेजमेंट को देखें तो हम पाएंगे कंपनी की एसेट्स में थोड़े थोड़े से ग्रोथ हो रहे थे, लेकिन 2023 में कंपनी की एसेट्स में भी गिरावट हुई है, साथ में लाइबिलिटीज भी कम हुई है कंपनी की। ऊपर से कैश फ्लो की अगर चर्चा करें तो देखिए कंपनी के अंदर कैश फ्लो बिल्कुल नहीं आ रहा है। कंपनी डेट फ्री है, नो डाउट, बढ़िया चीज़ है, लेकिन कंपनी के पास अगर कैश फ्लो की कमी है, लिक्विडिटी की कमी है, तो कंपनी एक्सपेंशन पे पैसे नहीं लगाएगी, बहुत कम लगाएगी। तो बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज इसके फंडामेंटल में आएगा नहीं, इस बात का भी आपको ख्याल रखना है। इसके अलावा अगर इसके कॉम्पिटिटर को देखें इंडियन मार्केट में तो फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड जो भी कंपनीज होंगी, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग जो भी कंपनी होगी, वो सारी की सारी इसकी कॉम्पिटिटर होगी।
तो आईआईएफएल हो गया, एंजल वन हो गया, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज हो गया, ये सारे के सारे मार्केट में बैठे दिग्गज कंपनियां हैं जो Jackson Investments को कड़ी टक्कर दे रही हैं आज के डेट में। तो आप किसी भी सेक्टर में निवेश कर रहे हैं ना, किसी भी कंपनी में, तो कोशिश कीजिए लंबी अवधि के लिए मैं कह रहा हूँ कि आप उस सेक्टर की बढ़िया कंपनी पे दाव लगाइए, क्योंकि लॉन्ग टर्म में स्ट्रगल करने वाली कंपनियां सर्वाइव करेंगी कि नहीं करेंगी कोई चांस नहीं होते उसके, कोई गारंटी नहीं होती है। लेकिन जो पहले से मार्केट में खड़ी है, जो इतने दिन से लोगों का भरोसा जीत के बैठी हुई है, वो सर्वाइव कर जाती है अनमूनन। तो आपको ये चीज़ का ख्याल हमेशा रखना है। इसके अलावा इसमें कॉम्पिटिटर को देखने के बाद अगर प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग्स की बात करें तो इसमें एक प्रतिशत से भी कम की शेयर होल्डिंग्स है कंपनी के प्रमोटर्स की। इसके अलावा ना ही म्यूचुअल फंड है, ना ही डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस है, ना ही फॉरेन इंस्टीट्यूशंस है, खाली रिटेल इन्वेस्टर्स घुसे हुए हैं, इसी में ऑपरेटर भी है। तो आपका काम बस इतना है, अगर आप इस शेयर को बाई कर रहे हो तो करो, कोई दिक्कत नहीं है स्विंग ट्रेड के लिए, कम समय के लिए, क्योंकि मार्केट में जो सेंटिमेंट्स बन रहे हैं बढ़िया है, कम अवधि में पैसे बन जाएंगे। लेकिन ज़्यादा लालच के चक्कर में मत पड़िएगा, आठ प्रतिशत दस प्रतिशत का मुनाफा हो, प्रॉफिट बुकिंग करके निकल लीजिएगा पहले, उसके बाद फिर मन करे तो फिर पैसे लगाइएगा, लेकिन उतने ही पैसे को डालिएगा जो कि फंस जाए, अटक जाए तो गम ना हो ज़्यादा, और स्टॉप लॉस को हमेशा लगा के रखिएगा। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।